आज हम बात करने वाले हैं, अगर आप अपने फ़ोन से मैसेज सेंड कर रहे हैं और यहाँ पर आपको प्रॉब्लम आ रही है message not sent retry problem, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें, आइए जान लेते हैं। तो सबसे पहले आप चेक करिए, इस प्रॉब्लम के आने के दो तीन रीज़न हो सकते हैं। अगर यहाँ पर जिस सिम से आप मैसेज सेंड कर रहे हैं उस सिम के नेटवर्क नहीं आ रहे होंगे तो इस टाइप की प्रॉब्लम आपको आ सकती है। थर्ड रीज़न हो सकता है आपके सिम में एसएमएस पैक नहीं है या फिर रिचार्ज नहीं है। अब यहाँ पर ये सारी चीज़ें ठीक हैं, उसके बाद भी मैसेज सेंड नहीं हो रहा है, रिट्राई प्रॉब्लम आ रही है। तो यहाँ पर इसके लिए अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए, SIM card and mobile network का एक ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद नेटवर्क मोड पे क्लिक करके फोर जी या फिर प्रेफर एल टी ई सेलेक्ट करिए और उसके बाद यहाँ पर कैरियर पे क्लिक करके ऑटो सेलेक्ट को बंद करिए और ये फिर से सर्चिंग लेगा, थोड़ा सा वेट करिए। उसके बाद जो आपका सिम कार्ड होगा वो ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ऑटो सेलेक्ट को ऑन करिए और इसे फिर से ऑन करने के बाद बैक आएंगे, फिर से बैक आइए और नीचे स्क्रॉल करके ऐप मैनेजर को अपने फ़ोन में ओपन करिए। ऐप मैनेजर में आने के बाद आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन यहाँ पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको मिलेगा इस टाइप से मैसेजेस, मैसेजेस पे क्लिक करिए। उसके बाद फोर्स स्टॉप पे क्लिक करके ओके करिए। स्टोरेज पे क्लिक करके क्लियर कैच का एक ऑप्शन आएगा, इस पे क्लिक करिए। कैच डेटा को क्लियर करने के बाद बैक आइए। परमिशंस पे क्लिक करके अगर आपकी कोई परमिशन होगी जो कि चालू नहीं है तो सारी परमिशंस को चालू करिए, यानी कि ऑन करिए। उसके बाद बैक आएंगे, फिर से बैक आइए और यहाँ पर बैक आने के बाद आपको सेटिंग्स में मैसेजेस का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करिए। नीचे स्क्रॉल करके आपको मिलेगा एडिशनल सेटिंग्स या फिर मोर सेटिंग्स, इस पर क्लिक करिए। अब क्लिक करने के बाद आपको मिलेगा एसएमएस सेंटर नंबर, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद आपका नीचे एक नंबर आएगा, अगर ये नंबर गलत है तो इस टाइप की प्रॉब्लम आपको आ सकती है। तो आप किसी ब्राउज़र में सर्च करिए, अपनी सिम का नाम एंटर करके, एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया, जियो, जो आपकी सिम है। उसके बाद एसएमएस सेंटर नंबर, उसके बाद अपने स्टेट का नाम यानी कि अपनी लोकेशन, और सर्च करने के बाद जो नंबर आएगा वो यहाँ पर एंटर करके ओके करेंगे और उसके बाद आप चेक कर सकते हैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब आपको रिट्राई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप एक बार कस्टमर केयर से कांटेक्ट कर सकते हैं अपने सिम कार्ड के। तो यहाँ पर वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।